हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग और आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है? आज हम बात करने वाले हैं super model question paper 2020 हिन्दी भाषा और नैतिक मूल्य की। इंग्लिश का पेपर मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा चुकी हूँ। सबसे पहले इंग्लिश की रिक्वायरमेंट होती थी। अब आज हम बात करने वाले हैं हिन्दी भाषा और नैतिक मूल्यों की। और हिन्दी भाषा और नैतिक मूल्य स्टार्ट करने के पहले आपको इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ। ये जो पेपर है आपका, ये जो सब्जेक्ट है B C A, B A plain और बी ए मैनेजमेंट, इसके अलावा B S C, B Com, B H C first year students के लिए इम्पॉर्टेंट है। साथ ही साथ में ये जितने भी विश्वविद्यालय हैं एमपी के अंदर, या फिर अगर हम बात कर लें कि और भी विश्वविद्यालय, चाहे आप राजस्थान से, यूपी से हैं या आप अदरवाइज किसी भी स्टेट से क्यों ना हो, अगर सिलेबस सेम होता है तो आप लोगों के लिए भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन यही बनते हैं, यही क्वेश्चन आएंगे। अगर आपको बिलीव ना हो तो आप मेरे पुराने model question paper उठाइए, पेपर उठाइए आपका और उससे मैचअप करके देख लीजिए। इससे ज़्यादा प्रूफ मैं आप लोगों को और क्या दे सकती हूँ। चलिए अब सबसे पहले पेपर स्टार्ट करने के पहले मैं आप लोगों को सिलेबस बता देती हूँ। और चूंकि इस बार 2020 में सिलेबस चेंज हो चुका है, special for BA, BCom, BSc, BCA, BHC, then etcetera first year के जो भी स्टूडेंट है सब लोगों के लिए एक चीज़ ध्यान रखना, विक्रम यूनिवर्सिटी में तो सिलेबस चेंज हो चुका है। इसके अलावा डीएवीवी में और बीयू इन जगह पर भी सिलेबस में चेंजेस आया है। 70% सिलेबस वही है बट 30% सिलेबस में चेंजेस है। ओके, चलिए अब सबसे पहले हम हिंदी का सिलेबस देख लेते हैं कि आप लोगों को हिंदी में क्या क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले हम हिंदी में पढ़ने वाले हैं, सबसे फर्स्ट यूनिट है हमारी हिंदी भाषा की, जिसके अंदर थ्री पार्ट्स है। स्वतंत्रता पुकारती जयशंकर प्रसाद ने दिए, पुष्प की अभिलाषा माखनलाल चतुर्वेदी और वाक्य संरचना अशुद्धियां। और एक चीज याद रखिएगा कि इन कवियों के नाम पूछ लेते हैं कि भाई पुष्प की अभिलाषा कौन से कवि ने दी, तो ओबियसली आपका आंसर होगा माखनलाल चतुर्वेदी ने। स्वतंत्रता पुकारती कविता किसने दी है, तो जयशंकर प्रसाद जी ने दी है। यूनिट नंबर सेकंड में पूस की रात जो नया ऐड हुआ है, पिछले साल ये नहीं था। अब दीपोभव, स्वामी श्रद्धानंद, पर्यायवाची विलोम, एकार्थी अनेकार्थी शब्द युग्म और संकलित। ठीक, unit number third, unit number third है आपकी भगवान बुद्ध निबंध, स्वामी विवेकानंद द्वारा दिया गया था। कछुआ धर्म चंद्रधर शर्मा गुलेरी, इनकी फेमस अगर हम बात करें यहाँ पे तो ये कछुआ धर्म फेमस इनकी राइट की हुई बुक है जो बहुत ज़्यादा फेमस भी है और पूछे भी जाते हैं। तो यहाँ से आपका ऑब्जेक्टिव एक रेडी कर दिया है मैंने कि कोई सी का भी आ, अगर हम बात करें यहाँ पे राइटर के नेम आ सकते हैं, किसी भी कवि का नाम पूछा जा सकता है। नहीं रुकती है नदी, हीरालाल बिछोतिया, पल्लवन, यूनिट नंबर फोर्थ में आपसे पूछे जा सकते हैं अवसर जो शरद जोशी द्वारा दिया गया, हमारी संस्कृति एकता रामधारी सिंह दिनकर यानी भारत एक भारत श्रेष्ठ भारत के अंतर्गत, यानी कि यहाँ पर ये एक भारत श्रेष्ठ भारत किस कवि ने दिए, तो राम सिंह दिनकर जी ने। संक्षेपण संकलित और यूनिट नंबर फाइव में आ जाएगा आपका नैतिक मूल्य परिचय एवं वर्गीकरण, डॉक्टर शशि रॉय ने दिया है। आचरण की सभ्यता सरदार पूरण सिंह द्वारा दी गई है और अंतर्ज्ञान और जीवन नैतिक जीवन लेखक डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन द्वारा। अब आप लोगों ने सिलेबस तो देख ही लिया है। अगर ये सिलेबस आप चाहे कहीं से भी बिलोंग कर रहे हो, किसी भी स्टेट से हो, किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, छतरपुर हो, बीयू हो एंड then etcetera कुछ भी हो, अगर ये सिलेबस आपका सिलेबस है तो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन यही बनेंगे। बस आप इनको पढ़ लीजिए, आप hundred and one percent seventy percent gain करेंगे हिंदी में। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले यूनिट नंबर वन टू फाइव में जो छोटे छोटे से क्वेश्चन पूछे जाते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप में, तो पहले हम उसका डिस्कस कर लेते हैं, राइट। सबसे पहला है हमारा जयशंकर प्रसाद जी का जन्म कहाँ और कब हुआ, तो 30 जनवरी 1890 में वाराणसी में हुआ था। पुष्प की अभिलाषा कविता के रचनाकार कौन है? अभी जस्ट मैंने आपको बताया था कि सबके राइटर के नेम आपको याद रखने, तो माखनलाल जी चतुर्वेदी है और इन्हें एक भारतीय आत्मा के नाम से भी जाना जाता है। साथ ही साथ में ये जो पुष्प की अभिलाषा है ये विधा है कविता की। प्रश्न ऐसा भी पूछा जा सकता है कि पुष्प की अभिलाषा कविता कौन से विधा की रचना है, तो आपका आंसर होगा कविता, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। प्रसाद जी के कौन कौन सा महाकाव्य लिखा है या प्रसाद जी ने कौन सा महाकाव्य लिखा है, तो प्रसाद जी ने लिखी है कामायनी। धर्म की मर्यादा का साक्षी, तो धर्म की मर्यादा का साक्षी होता है अंतःकरण, हमारा मन। नेक्स्ट, राजा भोज के नाम पर मध्य प्रदेश का कौन सा शहर है, तो राजा भोज के नाम पर मध्य प्रदेश का शहर है भोपाल। एक्चुअल में अब ये वाला लेसन हट गया है, तो इस वाले लेसन का जो क्वेश्चन आना मुश्किल है, पर कहीं कहीं पर ये चैप्टर अभी भी है, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों के लिए ऐड किया हुआ है। नेक्स्ट है, नहीं रुकती है नदी गद्य की कौन सी विधा है, तो ये है यात्रा का वृतांत। बहुत अच्छा काव्य है ये, यानी कि बहुत अच्छा वर्णन है, एक यात्रा होती है उसके अंदर। तो आप अगर आप पढ़ के देखेंगे हिंदी तो आपको काफ़ी अच्छा अनुभव होगा और बहुत ही अच्छा लगेगा, क्योंकि बहुत ही अच्छी विधा है, क्योंकि मैंने इस विधा को पढ़ा है, इसलिए मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों से शेयर कर रही हूँ, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर हमारे संविधान ने आज तक कितनी भाषाओं को राजभाषा का दर्जा दिया है? तो पहले वो चौदह थी, अब सत्रह और अब हो चुकी है वो बाईस। अब मैं यहाँ पे लिखना आप लोगों के लिए बता देती हूँ। अब वो भाषा हो चुकी है आपकी बाईस भाषाओं को जो कह सकते हैं राज्य भाषा का दर्जा दे दिया गया है। नेक्स्ट है, हमारे देश में पाँच सितंबर को किस रूप में मनाया जाता है? वैसे तो आप सभी को इसका आंसर पता ही है, पाँच सितंबर शिक्षक दिवस डॉक्टर राधा कृष्णन सर्वपल्ली के जो जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाक्य के प्रकार लिखिए। तो आपको बताना है कि वाक्य कितने प्रकार के होते हैं। जब आप चैप्टर पढ़ेंगे ये क्वेश्चन आपको मिलेगा और आपको उसके आंसर देने होंगे। नेक्स्ट, आचरण की सभ्यता के पाठ के लेखक कौन हैं? तो सरदार पूरण सिंह। अभी मैं पहले भी आप लोगों को बता चुकी हूँ और यहाँ पर फिर से बता रही हूँ, सरदार पूरण सिंह, राइट। नेक्स्ट, स्वतंत्रता पुकारती कविता किस नाटक से लिया गया है? तो ये लिया गया है चंद्रगुप्त से, आपने देखा ही होगा। नेक्स्ट, अब दीपो भव के रचनाकार है तो स्वामी श्रद्धानंद, उन्होंने ही अब दीपो भव का जो रचना यहाँ पर की है। सच्चे पथ प्रदर्शक कौन है? तो जो महापुरुष होते हैं वो होते हैं सच्चे पथ प्रदर्शक। बौद्ध संप्रदाय के संस्थापक कौन है? तो बौद्ध संप्रदाय के जो संस्थापक है भगवान बुद्ध है। अवसर नामक व्यंग के लेखक शरद जोशी। संक्षेपण का अर्थ, तो संक्षेपण का अर्थ होता है छोटा कर देना, संक्षिप्त कर देना। नेक्स्ट, मूल्य कितने सॉरी मूल्य किसके द्वारा अनुमोदित होते हैं? तो मूल्य होते हैं समाज के द्वारा अनुमोदित। और जीवन मूल्य एक प्रत्यय है, तो कौन सा प्रत्यय है? वो मूर्त प्रत्यय है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और आप ये मान के चलिए जितने भी कविताएं हैं, जितनी भी अगर हम बात करें यहाँ पे पाठ है, उन सबके लेखक के नाम तो आपको याद करने ही है, क्योंकि उससे तो एक क्वेश्चन बनने ही वाला है, राइट। नेक्स्ट देख लेते हैं हम, मूल्य होते हैं तो मूल्य होते हैं सामाजिक। अब हम बात करेंगे यूनिट नंबर, अब क्वेश्चन आंसर की। पहले यूनिट टू हम बात करेंगे unit first and unit second की। यहाँ से कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं। ऑब्जेक्टिव के अर्थ तो मैंने आप लोगों को बता दिए हैं, बट जब क्वेश्चन है तो काफ़ी लेंथी पेपर बन रहा था, इतना डिस्क्रिप्शन में आप लोगों के लिए लिख नहीं पा रही थी, इसलिए मैंने इस बार फिर से क्वेश्चन ही दिए हैं। आप आपकी ट्वेंटी गाइड जो भी आपके पास में बुक है या कोई भी हेल्प बुक है तो उसमें ये क्वेश्चन आपको ईजिली मिल जाएंगे। और हाँ, अगर ये क्वेश्चन नहीं मिलते हैं, अगर आपको ढूंढने में दिक्कत हो रही तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, ताकि इस question paper का आंसर भी मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगी। ओके, चलिए अब हम लेटेस्ट स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो। और हाँ, एक बात और कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो आप लाइक नहीं करते हैं, वीडियो देखकर निकल जाते हैं, तो फिर हमें लगता है कि शायद हमारी वीडियो आप लोगों के काम नहीं आ रही है। तो आप लोगों को वीडियो देखने के बाद अगर अच्छी लगती है, आपको रियल में काम आ रही है तो प्लीज़ इसे लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और फ्रेंड सर्कल में भी शेयर ज़रूर करें ताकि आपके साथ साथ बाकी स्टूडेंट्स की भी हेल्प हो जाए। चलिए अब हम स्टार्ट कर देते हैं हमारे पेपर के जो क्वेश्चन। सबसे पहला है, स्वतंत्रता को स्वयं प्रभा और सज्जुला क्यों कहा गया है? It is very very important this 2020 question. In question में भी कुछ क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वो तो आने ही आने हैं। नेक्स्ट है आपका वाक्य की परिभाषा लिखिए व प्रकार लिखिए। विलोम शब्द किसे कहते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। माखनलाल चतुर्वेदी की किन्हीं चार रचनाओं के नाम लिखिए। पुष्प की अभिलाषा क्या है, लिखिए। स्वतंत्रता पुकारती कविता का मूल भाव लिखिए या उसका वर्णन करना है। स्वतंत्रता पुकारती कविता में स्वतंत्रता किसे पुकार रही है? पुष्प की अभिलाषा कविता में राष्ट्रीय भाव को व्यक्त कीजिए। संयुक्त वाक्य किसे कहते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। अकर्मकता ने रस्सियों की भांति उसे चारों तरफ से जकड़ रखा है या जकड़ रखा था, आशय लिखिए, यानी कि इसका आपको वर्णन करना है। और हाँ, इन क्वेश्चन में मैंने शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन दोनों ही मिक्स करके दिए हुए हैं। और अगर आप ये सारे क्वेश्चन कर लेते हैं तो मान के चलिए कि आपका पेपर बहुत ही अच्छा जाने वाला है। कहीं से कहीं तक ये क्वेश्चन अगर आपने किए हुए हैं तो आप बिल्कुल मान के चलिए आपका पेपर बहुत ही अच्छा जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। अब पूस की रात एक नया टॉपिक इंक्लूड हुआ जो पिछले साल बिल्कुल भी नहीं था। इसमें से आप ये क्वेश्चन जरूर कर लीजिएगा कि पूस की रात कहानी के शीर्षक की सार्थकता पर टिप्पणी लिखिए। पूस की रात काटे नहीं कट रही है, इस तथ्य को स्पष्ट कीजिए। It is very very important this question. Okay. चरे हुए खेत को देखकर मुन्नी और हल्कू पर क्या प्रतिक्रिया हुई? और ये पार्ट भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है, मैंने इसको पढ़ा है तो काफ़ी अच्छा लगा है मुझे। तो आप भी ज़रूर हिंदी की जब कोई किताब लेके बैठे तो पूस की रात कहानी अच्छे से पढ़िएगा। एक बहुत ही अच्छी, बहुत सुंदर वर्णन है कि कैसे वो रात बिताते हैं, क्या बहुत अच्छा इसका वर्णन है, तो आप भी ज़रूर पढ़िएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो खैर आपको करना ही है, पर कभी-कभी कुछ चीज़ें हमें पढ़नी चाहिए, काफ़ी कुछ हमें नॉलेज भी मिलता है, राइट। चलिए अब हम नेक्स्ट बात करते हैं कि पूस की रात कहानी का क्या उद्देश्य है।
अपदीपो भव शीर्षक का अर्थ क्या है बताइए। नेक्स्ट, कमल, गंगा और शिव शब्दों के दो दो पर्यायवाची लिखिए। स्वाध्याय का महत्व बताइए। पंडित आलोपदीन कौन थे? पर्यायवाची शब्द किसे कहते हैं? और कनक, अमृत, राण, हवा और सूर्य का पर्यायवाची लिखिए। नेक्स्ट, धर्म मर्यादा की कसौटी अंतःकरण क्यों है? अब हम बात करेंगे यूनिट नंबर थर्ड की। बुद्ध का चरित्र हमें क्या संदेश देता है? बुद्ध धर्म की स्थापना क्यों की गई है? स्वामी विवेकानंद के अनुसार बुद्ध के मुख्य सिद्धांत कौन-कौन से थे या बौद्ध धर्म की विशेषताएं लिखिए। दोनों एक ही क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा इस बात पर। नेक्स्ट, भगवान बुद्ध की दस शिक्षाएं लिखें। मनुस्मृति में क्या कहा गया है? कछुआ धर्म से आप क्या समझते हैं? यात्रा वृत्तांत की दृष्टि से नहीं रुकती नदी पाठ की समीक्षा कीजिए। जहां चाह वहां राह का पल्लवन कीजिए या पल्लवन से क्या आशय है स्पष्ट कीजिए। नहीं रुकती है नदी पाठ का सारांश लिखिए। नेक्स्ट, अमरकंटक कहाँ स्थित है और क्यों प्रसिद्ध है? नर्मदा को चीर कुंवारी क्यों कहा जाता है? पल्लवन की विशेषताएं लिखिए। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा का पल्लवन कीजिए। अब हम बात करेंगे यूनिट नंबर फोर्थ की, और अगर आप चाहें तो Instagram पर हमें फॉलो कर सकते हैं, हमने हमारा आईडी भी दिया हुआ है। और आपको कौन से सब्जेक्ट के आईएमपी क्वेश्चन चाहिए प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, तो मैं आप लोगों के लिए वो ही question paper के आंसर प्रोवाइड करवाऊंगी जो आप मुझे कमेंट करके सबसे ज़्यादा बताएंगे। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं हमारी यूनिट नंबर फोर की, जो है अफसर के साथ नाव में बैठने के क्या खतरे हैं। इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बहुत ज़्यादा। और अफसर के तबादले के दृश्य का वर्णन कीजिए। संक्षेपण लिखते समय किन किन बिंदुओं को ध्यान में रखना चाहिए। अफसर व्यंग की प्रासंगिकता लिखिए। भारत एक है निबंध का सारांश लिखिए। विविधता में एकता का तात्पर्य है। संक्षेपण की आवश्यकता एवं उपयोगिता पर प्रकाश डालिए।
अच्छे संक्षेपण के गुण लिखिए, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अब हम बात करेंगे यूनिट नंबर फिफ्थ की। नैतिक मूल्यों की परिभाषा देते हुए उनके महत्व पर प्रकाश डालिए। नैतिक मूल्य की विशेषताएं बताइए। सरदार पूरण सिंह यानी आचरण की सभ्यता के माध्यम से समाज को क्या संदेश देना चाहते थे, चाहते हैं, सॉरी, विवेचना कीजिए। नैतिक मूल्य की धारणा स्पष्ट कीजिए। आचरण की मौन भाषा की व्याख्या कीजिए। अंतर्ज्ञान और नैतिक जीवन से क्या संदेश मिलता है, स्पष्ट कीजिए। नेक्स्ट, अंतर्ज्ञान क्या है। और लास्ट इन क्वेश्चन है हमारा डॉक्टर राधाकृष्णन अंतर्ज्ञान और नैतिक जीवन के माध्यम से समाज को क्या संदेश देते हैं। और वीडियो अच्छी लग रही है तो आप बिना लाइक किए बिल्कुल भी नहीं जाएंगे, आप बिल्कुल वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। And thank you watching for my video and all the best for exam. Thank you.